लिया जाए इलका आप तो काफी हत तक कंफर्म्ड है ना आप तो अशो गेलोती आपके नए ध्यक्ष बनने जा रहे हैं हाला कि मुझे पता है आपकी पार्टी में कहा गया है प्रवक्ताओं को कि इस चुनाव पर ज्यादा बोलना नहीं है बिचारे गौराब बनलब वो एक एनाई पर बाइट देकर उनको डाट भी पढ़ गी होगी मानर जी मेरी पार्टी नहीं अगर कहा होता नहीं बोलना तो मैं आपके चैनल की आज इस डिबेट पे नहीं आती लेकिन ये सोब भागे आपको आपके चैनल को हमारे सम्मानित पैनलिस्ट को कॉंग्रेस नहीं दिया है क्योंकि एक ही तो पार्टी है पूरे देश के तेहास से अभी तक 1885 की पार्टी 137 सार पुरानी पार्टी एक लोती पार्टी जिसमें आंतरिक लोकतंत आज भी जिन्दा है जिसमें आज भी अध्यक्षपद का चुनाव होता और मेरे जैसे कारेकरता जो सदस्से उन्हें वोट करने का जो है वो अवसर मिलेगा भाजपा हो या नई-णेवेली आम आदमी पार्टी हो 2012 से 22 आगया एक ही नेता अरविंद केजिरिवा भाजपा हो टेमसेओ भी एसकेओ कोई लोक्तंत्र नहीं कोई चुनाव नहीं खोगा या नहीं होगा रहुल गांडी जी बन जाएंगे मुझे लगता है समय के साथ अभी भी हमारे पैनलिस्ट ने समानीत है बहुत से सवाल कड़े कर रहे हैं लेकिन हर सवाल का जवाब चैनल पे नहीं दिया जा सकता है, समय का अंतिजार करना पड़ता है, आज ये सचा ही है, चुनाव हो रहा है, नमांकन हो रहे हैं, और कॉंग्रेस के विरिस्ट, जो अनुभवी, सबसे जादा जिन्होंने पार्टी के लिए एक अपना योगदान उन्होंने नमांकन भरे हैं, और बिल्कुल, मैं ये कह सकते हूँ, मैं किसे मत दूँगी, ये मेरा अधिकार है, और मैं किसी को नहीं बताने वाली हूँ, कि मैं किसे अपना वोट दूँगी, पर मुझे गर्ब महसूस हो रहा है, जैसे राहुल गांदी जी ने कहा, और मैं कमेटी में वरिस्त उपध्यक्ष का पद दिया, और दोनों ने मिलकर फिर पार्टी को आगे ले जाने का काम किया, ये इस बार भी होगा, ऐसे नहीं है, अगर चार लोगों ने अपलाई किया, वोट होगा, एक ये ध्यक्ष शुना जाएका, लेकिन बाकियों की भूमी का, कहीं भी कम 2024 में नहीं होगी, और रावल गांदी जी का लाज़ शाब्द है, भारत जोडों यात्रा पर निकले हुए हैं, ताकत दे रहे हैं, और साफ कहा दिया, ये एक समयधानी को पद नहीं है, ये सिर्फ एक आप सोरी समयधानी कह रही हूँ, एक और्गनाईजेशनल आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें, ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें, तो जुड़े रहे हैं हमारे साथ और देखते रहे हैं, यूस 24.